Hello friends, welcome to Sadaf crispy cooking zone. आज मैं बनाऊंगी bakre ke paye। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। मैंने बकरे के पैर जो पाए होते हैं उन्हें बहुत अच्छे से वॉश कर लिया था और उसे मैंने एक कुकर में ऐड कर लिया है। साथ ही साथ मैंने आधा लीटर के इतना पानी भी ऐड किया है। एक प्याज, एक छोटी बड़ी इलायची, चार लौंग और थोड़ी काली मिर्च मैंने इसमें ऐड कर देना है। और मैं नमक भी डाल दूंगी साथ ही साथ हाफ चम्मच। haldi powder आप इसमें आधा चम्मच ऐड कीजिए। haldi powder से इसका कलर बहुत अच्छा आता है। मिक्स करने के बाद इसे ढक्कन लगा दीजिए। आंच तेज़ होगी, एक सीटी का वेट कीजिएगा। जब एक सीटी हो जाएगी उसके बाद आंच कम कर दीजिएगा और 35 से 40 मिनट तक रहने दीजिएगा, फिर गैस बंद कर दीजिएगा। कुछ खड़े मसाले हैं, ये मैंने सामने क्वांटिटी लिख दी है, आप उसे ऐड कर दीजिएगा मिक्सर जार में। इसे वॉश ज़रूर कर लीजिएगा। ये नॉर्मल जो गरम मसाले होते हैं वही है, सारे मसालों को इसमें ऐड कर दीजिए और अदरक लहसुन भी इसमें ऐड कर दीजिए और थोड़ा सा पानी मिलाकर इसका बहुत ही महीन सा पेस्ट बना लीजिए। पेस्ट बनकर रेडी हो चुके हैं। अब मैं इसे एक खाली बोल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। ये पिसे हुए मसाले तैयार हैं। अब मैं चलती हूँ गैस की तरफ। मैंने कढ़ाई रख दिया है, गैस ऑन कर दिया है। तेल कढ़ाई में ऐड कर लीजिए। तेल गरम होने के जस्ट बाद आंच कम कर दीजिएगा और दो बड़े साइज़ के प्याज फाइन चॉप और एक दो तेज पत्ते इसमें ऐड करके गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कीजिए मीडियम टू लो फ्लेम पर। तो देखते ही देखते 10 से 12 मिनट में प्याज बहुत अच्छे से गोल्डन हो चुकी हैं। अब मैं इसमें पिसे हुए मसाले ऐड कर दूंगी जो मैंने अभी बनाए थे। उसे ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसमें मैं एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करूँगी। साथ ही साथ मैं इसके इसमें एक चम्मच मिर्चा पाउडर ऐड करूँगी। फ्रेंड्स, जिस तरीके से मैं बता रही हूँ आप सेम वही क्वांटिटी रखिएगा। हाफ चम्मच इसमें मैं haldi powder ऐड करने वाली हूँ और नमक टू टेस्ट, क्योंकि नमक मैंने पाए में भी ऐड किए थे तो उसी हिसाब से थोड़ा कम डालिएगा और अच्छे से मिला लीजिएगा। थोड़ा सा पानी ऐड करके 2 से 3 चम्मच पानी ऐड करने के बाद इसे मिक्स कर लीजिए और ढक दीजिए 8 से 9 मिनट के लिए हल्की आंच पर। 8 मिनट बाद ढक्कन खोलिए। 2 से 3 हरी मिर्च, खूब सारा इसमें हरा धनिया वॉश किया हुआ इसमें ऐड कर दीजिए और अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। मिक्स कीजिए प्रॉपरली ताकि मसाले बहुत ही अच्छे से भुन जाएं। जब तक मसाले हो रहे हैं तब तक मैंने कुकर खोल के चेक किया है। ये देखिए पाए बहुत अच्छे से गल चुके हैं।
अब इन्हें मैं इन मसालों में जो भुने हुए मसाले हैं कढ़ाई वाले, मैं उसमें इन पाए को, bakre ke paye को मैं ऐड कर दूंगी। ये देखिए मैंने ऐड कर दिया है। अब इस टाइम आप नमक मिर्चा टेस्ट कर लीजिए। अगर नमक मिर्चा कम हो तो आप दोबारा से इसमें ऐड कर सकते हो। आंच मीडियम टू लो होगी। इसमें फिर से अगेन ऊपर से गार्निशिंग के लिए हरा धनिया ऐड कर दीजिए बहुत सारा, और थोड़ी हरी मिर्च भी इसमें ऐड कर सकते हैं आप। ये बेहतरीन लजीज पाए बनकर तैयार है बकरे के। इस ठंडक में खाइए और बीमारियों को छू मंतर दूर भगाइए। अगर आपको मेरी रेसिपी आती पसंद आती है तो please like, comment, share and subscribe करना मत भूलिए। Thank you for watching. और हाँ, ये रोटी से बहुत ही टेस्टी लगता है। Bye bye.